हेलो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ पोहे की एकदम नई recipe. क्या कभी आपने पोहे से ऐसा इतना टेस्टी नाश्ता बनाकर खाया है? इस नाश्ते को देखकर ही आपके मुंह में पानी आ जाएगा। इस नाश्ते को आप जिसे भी बनाकर खिलाएंगे तो वो आपकी तारीफ़ ही करेगा, आपसे पूछ ही लेगा कैसे बनाया इस नाश्ते की recipe को। तो इस नाश्ते को बनाना बहुत ही आसान है, तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब? स्वागत है आपका Monika'sHomeKitchen में। इस नाश्ते को बनाने के लिए एक कप पोहे लिए हैं। ये पोहा ना ज़्यादा पतला है ना ही ज़्यादा मोटा है, मीडियम साइज़ का पोहा है। पोहे दो तीन क्वालिटी के होते हैं, आपके पास जो भी है उससे आप ये नाश्ता बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो पोहे को हम डालेंगे एक मिक्सिंग बाउल में। पोहे को मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया था, अब इसे अच्छे से हम धो लेंगे। पोहे को दो से तीन बार साफ पानी से धो लेंगे। पोहे को हम इस तरह से हाथों से रगड़ते हुए अच्छे से धो लेंगे। अब इस पानी को हम हटा लेंगे और इस तरह हम दूसरे पानी से भी पोहे को अच्छे से धो लेंगे, वॉश कर लेंगे। पोहे अच्छी तरह से वॉश हो गए हैं। इसे अब हम पाँच मिनट के लिए ढक के रख देंगे ताकि जो ये पोहे हैं अच्छी तरह से फूल सके। अब मैंने लिए हैं यहाँ पर आठ से नौ उबले आलू, छोटे साइज़ के आलू लिए हैं मैंने। यदि आप मीडियम साइज़ के आलू ले रहे हैं तो आप यहाँ पे चार आलू लीजिएगा। अब आलू को अच्छी तरह से ग्रेटर की हेल्प से ग्रेट कर लेंगे। इसे ग्रेटर से ही ग्रेट करें ताकि इसमें बड़े टुकड़े ना रहे। यदि आप हाथों से इसे मैश कर रहे हैं तो बढ़िया तरह से मैश होना चाहिए, आलू का बड़ा चंक्स का टुकड़ा ना रहे। इस नाश्ते को बनाना बहुत ही आसान है। आप चाहे तो इसे सुबह के ब्रेकफास्ट में बना सकते हैं या शाम को हल्की फुल्की भूख लगी हो, कुछ चटपटा खाने का मन हो, तब भी आप ये recipe बना के खा सकते हैं। बच्चों को टिफ़िन में भी बना के रख सकते हैं या सुबह सुबह के नाश्ते में सभी को बनाकर आप ये नाश्ता खिला सकते हैं। तो अब यहाँ पे मैंने सभी आलूओं को ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है। अब हम चलते हैं अपनी अगली प्रोसेस की तरफ। तो फ्रेंड्स, दस मिनट हो गए हैं। अब हम इसे चेक कर लेंगे। पोहे अच्छी तरह से फूल गए हैं, आप देख सकते हैं। इस तरह से मैं उठाकर मैश कर रही हूँ तो बहुत ही आसानी से पोहे जो हैं मैश हो रहे हैं। अब पोहे को अच्छी तरह से हाथों से मैश करना है। ये देखिए, बहुत ही ईजिली तरह से मैश हो जाएंगे। जब आप इसे मैश करेंगे ना तो बिल्कुल ही गुथे हुए आटे की तरह हो जाएगा। बस इस तरह से इसे हमें हाथों से मसलते रहना है। अब पोहे तो आप हर बार नाश्ते में बनाकर खाते ही होंगे।
आज पोहे से हम लाजवाब सा नाश्ता बना रहे हैं। इस नाश्ते को यदि आपके घर में गेस्ट आ गए हैं तो उन्हें भी आप बनाकर खिला सकते हैं। झटपट से बनने वाली ये recipe है। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरह से ये मैश हो रहा है। पोहे को आप इसी तरह से मैश कीजिएगा। यदि आप मोटे वाले पोहे का इस्तेमाल कर रहे हैं तो पोहे के अंदर थोड़ा सा पानी छोड़ देना है ताकि जो पोहे हैं बिल्कुल बढ़िया तरीके से फूल जाए। नाश्ता बनाते समय कुछ बातों का ध्यान रखें तो नाश्ता बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार होता है। अब आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया तरीके से मैश होकर तैयार हो गया है। अब हम इसमें कुछ बेसिक से मसाले ऐड करेंगे जो हमेशा हमारे घर में रखे रहते हैं। आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। आपको नाश्ता जितना तीखा बनाना हो, आप जितना तीखा खाना चाहते हो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर आप लाल मिर्च पाउडर की क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। आप चाहे तो हरी मिर्च को पीस कर उसका पेस्ट भी डाल सकते हैं। और अब मैं साथ ही डाल रही हूँ इसमें स्वाद अनुसार नमक। अब चटपटा टेस्ट के लिए हम डालेंगे इसमें आधी छोटी चम्मच चाट मसाला। आप चाहे तो इसकी जगह नींबू का रस भी डाल सकते हैं या फिर आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक प्याज बारीक कटा हुआ। सब्जी आप इसमें अपनी इच्छा के अनुसार ऐड कर सकते हैं, जो आपके पास उस समय रखी हो। मटर है तो मटर डाल सकते हैं, गाजर है तो उसे आप ग्रेट करके डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर सिर्फ प्याज डाल रही हूँ। और फिर इसमें हम ऐड करेंगे कटा हुआ हरा धनिया, साथ ही हम ऐड करेंगे इसमें ग्रेट किया हुआ आलू। और बाइंडिंग के लिए इसमें मैं डाल रही हूँ एक चौथाई कप सूजी यानी रवा। आप मोटी बारीक कोई सी भी सूजी ले सकते हैं जो भी आपके पास रखी हो। और यदि आपके पास सूजी ना हो तो आप इसमें बेसन ऐड कर सकते हैं, चावल का आटा डाल सकते हैं। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पानी वगैरह आपको बिल्कुल भी नहीं डालना है क्योंकि आलू जो है उसमें भी मॉइस्चर होता है, पोहे हैं वो भी हल्के गीले हैं। तो पहले अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे सारी चीज़ों को और तब हमें ऐसा लगेगा कि ज़रूरत है हमें पानी की, तो हम थोड़ा सा पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब आप देख सकते हैं अब ये है अच्छे से बाइंड हो रहा है। देखिए आप मिश्रण को जितना छोड़ते जाएंगे ना, ये मिश्रण उतना ही टाइट होता जाएगा क्योंकि आप जो भी पानी डालेंगे ना पोहा एब्जॉर्ब करता जाएगा। इसलिए आपको बीच-बीच में ज़रूरत लगे कि थोड़ा सा ड्राई हो गया है तो आप थोड़ा सा पानी इसमें ऐड कर सकते हैं। बस ध्यान रहे एकदम से सारा पानी, ढेर सारा पानी बिल्कुल भी नहीं डालिएगा। अब अपने हाथों में थोड़ा सा ऑयल लगा लेते हैं और अपने हाथों को ग्रीस कर लेते हैं। अब इसमें से हम थोड़ा सा पोहा लेंगे। जितना बड़ा आपको ये नाश्ता बनाना है आप इस तरह से हम इसे गोल गोल करके हल्का सा रोल कर लेंगे और इसे एक सिलेंडर का शेप देंगे। आप अपनी इच्छा अनुसार कोई भी शेप में बना सकते हैं। आप चाहे तो इसे टिक्की बना सकते हैं या स्क्वायर शेप में भी बना सकते हैं। बहुत ही ईज़िली ये बन जाएगा। बच्चों की पार्टी हो या छोटा सा गेट टुगेदर हो, आपको फटाफट कुछ स्टार्टर्स में बनाना हो तो आप ये बनाकर खिला सकते हैं। तो ये देखिए, मैंने इस तरह से सारा नाश्ता जो है रेडी कर लिया। अब हम एक प्लेट में लेंगे सूजी, यानी कि रवा। मोटी पतली कोई सी भी सूजी ले लें। अब जो हमने ये नाश्ता बनाया है उसका एक पीस उठाकर इस तरह से सूजी के अंदर कोट कर लेंगे। बहुत ही ईज़िली से सूजी जो है इसके ऊपर कोट हो जाएगी, चिपक जाएगी। जब हम नाश्ता खाएंगे ना तो नाश्ता जो लुक वाइज में देखने में बहुत ही बढ़िया लगेगा और थोड़ा सा क्रिस्पी भी हो जाएगा। सारे नाश्ते को इस तरह से सूजी में कोट करके रख लिया है। अब इन्हें हम फ्राई कर लेंगे। उसके लिए कढ़ाई में तेल डालकर पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था, तो तेल बढ़िया तरीके से गर्म हो चुका है। यदि आप कम तेल में खाना पसंद करते हैं तो आप चाहे तो इस नाश्ते को शैलो फ्राई भी करके खा सकते हैं। इस गरम तेल में इस तरह से एक एक नाश्ते को इसमें डालिए। तेल बहुत ही अच्छी तरह से गर्म होना चाहिए। ठंडे तेल में बिल्कुल भी इस नाश्ते को मत डालिएगा। ठंडे तेल में डालने से क्या होगा, तेल को एब्जॉर्ब करने लगेगा और ऑयली हो जाएगा ये नाश्ता। इसीलिए गैस का फ्लेम लो और मीडियम करते रहना है, जिससे कि तेल का टेम्परेचर है मेंटेन रहे और जो हमारा नाश्ता है वो भी अच्छी तरह से फ्राई हो सके और अंदर से कच्चा भी ना रहे। पोहे का है तो पोहे बहुत ही जल्दी से पक जाते हैं। तेल में डालने के बाद इसे थोड़ा सा भी टच नहीं कीजिएगा, हल्का सा इन्हें फ्राई कर लें, उसके बाद ही इसे हल्का सा इसे टर्न करना है। दोस्तों, जब तक ये फ्राई हो रहा है तब तक जो मेरे चैनल पर नए हैं, जो पहली बार देख रहे हैं, वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो वीडियो की नोटिफिकेशन है वो आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। और मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। अब ये फ्राई हो गया है, इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं और इसी तरह से हम दूसरा बैच भी फ्राई कर लेंगे। इस तरह से नाश्ते को रेडी करके रख लें। यदि घर में बच्चों के फ्रेंड्स आए हैं, छोटा सा गेट टुगेदर या फिर गेस्ट आने वाले हो, तो बस आप इस तरह से निकालिए फिर इससे और गर्मा गर्म फ्राई करके खिलाइए उन्हें। तो मेरी वीडियो आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अब मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।